Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग, एक इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे भारत को जल्दी यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट सीट और वीटो पावर मिलने वाली है, जिसे देख के पाकिस्तान बहुत ही ज्यादा परेशान है, क्योंकि अब भारत बड़े बड़े फैसले ले पाएगा और पाकिस्तान को यह डर सता रहा है कि उसके हाथ से अब पी ओ के निकल जाएगा। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन जो कि वो देंगी पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार और यूट्यूबर Shaila Khan को। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
की बात कही है। भारतीय जनता पार्टी के और मोदी जी के नेतृत्व में जो कोई भी काम करता है वो बहुत क्रिस्टल क्लियर बात करता है, वो कभी भी गोल गोल जलेबी बना करके बात कर ही नहीं सकता है। डरता वो है शैला बात करने में और अपनी बातों को रखने में जो गलत होता है। अब अब डॉक्टर एस जयशंकर को पता है कि वो गलत नहीं है और वो जो बोल रहे हैं उसमें सच्चाई है, तो उसमें डरने की तो कोई जरूरत नहीं है। और उनकी सच्चाई को सुन करके वहां पर बैठे हुए सभी लोगों ने क्लैप किया और उनकी बातों को एक्सेप्ट बहुत बड़े बड़े देश के ब्यूरोक्रेट और डिप्लोमेट ने किया है कि उन्होंने बिल्कुल सही कहा है। आज भारत देश, आप मुस्लिम कंट्रीज कह दीजिए, आप वेस्टर्न कंट्रीज कह दीजिए, हर कोई भारत देश से खूबसूरत रिश्ता रखना चाहता है।
हम्म।
अब आती है आपके मतलब की बात।
हम्म।
जब हमारे पास ब्रह्मोस है, जब हमारे पास एयर फाइटर जेट है, जब हमारे पास सबमरीन है, India have top aircraft carrier, सारी चीजें हैं। आप लोगों ने कभी सोचा नहीं, कभी गौर से कि जंगे तो हमने पहले भी पांच लड़ी थी,
हम्म।
हम तो जीते थे,
हम्म।
हम जीते थे ना,
हम्म।
तो हम फिर से लड़ सकते हैं। लेकिन जो खुद मर रहा है, जो खुद दाने दाने को तरस रहा है, जो खुद मतलब अपने आप में ही कि भाई हमारे पास बड़ा हम जज्बे वाली कौम है, हम चले जाएंगे, हम मार के आ जाएंगे, हम काट के आ जाएंगे, हम तो ला इलाहा पढ़ेंगे और सारे आर्मी ऑफिसर मर जाएंगे भारत के, हम तो जैसे ही बोलेंगे फिर नारे जहन्नम, सारे काफिर मर करके उनकी लाश पड़ी रहेगी। अब आप बोलो ये तो कार्टून है ना, ये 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 जो शब्दावली आप भी तो सुनती हैं, आपकी तो वो क्लिपिंग्स वायरल भी होती है, तो ये तो कार्टून गिरी है ना। आप क्यों कार्टून बन रहे हो? तो जो खुद कार्टून बन चुका है पाकिस्तान, उससे माथा लगा करके फायदा नहीं है। वीटो पावर हमारे पास है, हम इस पूरी दुनिया में टॉप थ्री कंट्री में आ रहे हैं, बड़े मोहब्बत से और नाक के नीचे से हम पी ओ के तो लेकर रहेंगे, चाहे जो हो जाए।
हम्म।
अच्छा, क्या बात है कि अ, मतलब वहां से पावर मिलते ही पी ओ के का नारा जो है, ज़ाहिर कश्मीर।
गलत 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 शैला, मैं ये पिछले एक साल से आपसे कह रही हूँ, वहां का पावर मिलते ही ये गलत बात है।
<chuckles> हाँ। हाँ।
मैंने अभी आपको बताया ना कि जब आदरणीय प्रधानमंत्री जब प्राइम मिनिस्टर के चेयर पर बैठे थे तो देश की जी डी पी बहुत नीचे थी, देश की इकोनॉमी बद से बदतर थी, देश में अनएम्प्लॉयमेंट बद से बदतर था, देश का फाइनेंशियल कंडीशन बद से बदतर था, देश का डिफेंस बद से बदतर था, देश में कुछ भी टेक्नोलॉजी नहीं थी, देश में कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, देश में कुछ भी डिजिटल नहीं था।
हाँ।
और साढ़े दस साल में आदरणीय प्रधानमंत्री डे वन से कह रहे थे कि हम इसको यहां तक पहुंचाएंगे और पहुंचाया।
हुँ।
तो ये तो पावर मिला इसलिए हम पी ओ के ले रहे हैं, नहीं।
हुँ, हुँ।
अब क्या हो गया है, सोने पर सुहागा हो गया है कि अब तो वीटो पावर भी मिल चुका है, अब तो गौर तालाब कर करके हम यू एन को ही बता देंगे कि भैया हमको दे दो, हम अपना भगवा झंडा लहराना चाहते हैं, जय श्री राम बोलना चाहते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
और जितने ये अनपढ़ जाहिल गवार हैं जो कभी के एफ सी को तोड़ने फोड़ने जाते हैं, कभी नारे तकबीर के नारे पर किसी का गला रेतते रहते हैं, हम इसको इंसान बनाएंगे, इंसान, एक अच्छा मनुष्य बनाने की कोशिश करेंगे।
हुँ। आपने जो कश्मीर की बात की, देखिए अब तो क्योंकि मेरे बहुत ज़्यादा कश्मीर के मुद्दे पे अ, टॉप रोड शो होते हैं, तो अब पाकिस्तान के अवाम का भी अब यही मानना है कि जज़्बा और जंग और जो है वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज़्म अब हल नहीं है और ये कश्मीर की अवाम ही डिसाइड करेगी। कहीं न कहीं पे मैं बहुत ऑनेस्टली ऑन रिकॉर्ड ये चीज़ बोल रही हूँ कि भारत वाली साइड के जो कश्मीर का पलड़ा भारी होता जा रहा है, क्योंकि जब दोनों को कंपेयर करके देखा जाता है तो भारत का कश्मीर एक अच्छे स्टैंड पे खड़ा है, एक अच्छी पोज़ीशन पे खड़ा है। और अगर आज़ाद कश्मीर की बात करें तो वो दिन दूर नहीं होगा, अगर ऐसा मौका आता है लोगों को अपनी राय रखने का, तो डेफ़िनेटली हर शख्स को ये इजाज़त होनी चाहिए कि वो अपने लिए एक बेहतर ऑप्शन चुने। और मुझे लगता है कि जिस तरह भारत तरक्की करता जा रहा है तो कश्मीर के लोगों के दिल के अंदर ऑटोमैटिकली ये चीज़ आएगी कि हम जो है एक कश्मीर को एक कर लेते हैं कि ना वो आज़ाद और जैसे भारत कहता है कि ये पी ओ के है, पाकिस्तान कहता है वो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है, तो कहीं न कहीं मुझे लगता है कि डेवलपमेंट तो होगी इस पूरे रीजन में कश्मीर को लेकर। वीटो के बाद तो फिर भारत की जो आवाज़ है वो और भी ज़्यादा लाउड हो जाएगी, वो और भी ज़्यादा जिसे बोलते हैं क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। और ये बहुत बड़ी खबर है। और फ्रांस और ब्रिटेन, जो ब्रिटेन वो जिसने हिंदुस्तान पे कब्ज़ा किया, जिसने हिंदुस्तानियों को जो है गुलाम बनाया, और आज उसी ब्रिटेन को भारत से ही मुँह की खानी पड़ी है, तो तारीफ तो बनती है इंडिया की, खुले दिल से करती हूँ, खुले दिल से।
बनती मुझे मुझे कहीं ना कहीं शैला, क्योंकि आप पाकिस्तानी एक बहुत फेमस आप रिपोर्टर रही हैं और आपने हमेशा पाकिस्तान के जीरो ग्राउंड को हमेशा उजागर किया है। मेरी और आपकी कई स्पीचेस जो है काफी विदेश कंट्री में भी चली है, जो हम लोग कॉन्वर्सेशन करते हैं।
हाँ। हाँ।
मैं एक चीज आपको और बता देती हूँ, पी ओ के तो हम लेकर, पावर तो हमारा बढ़ता ही चला जा रहा है, भगवान राम की कृपा है कि पावर हम देश का बढ़ता चला जा रहा है और मोदी जी के नेतृत्व में भारत जितना स्ट्रांग अब फील कर रहा है, इससे पहले कभी भी नहीं फील किया था।
क्या? हम्म। हम्म।
जिस हिसाब से बलूचिस्तान में मुहर्रम का प्रदर्शन चल रहा है, कोई ठीक नहीं है कि आने वाले वक्त में बलोच भी यही कहेगा कि हम भारत का हिस्सा है।
हम्म।
जिस हिसाब से सिंध प्रोविंस में प्रदर्शन चल रहा है, कोई ठीक नहीं है कि आने वाले वक्त में खुद सिंध भी कहेगा कि हमको भारत का हिस्सा बनना है।
हम्म।
लेकिन भारत में जुड़ने से पहले सबको ये तय करना पड़ेगा कि जज्बे वाला जो कौम का जो अंदर में कीड़ा है वो खत्म करना पड़ेगा, क्योंकि भारत में इंसान और इंसानियत की परिभाषा बोली जाती है और समझी। मैं अभी से एक मैसेज देना चाहती हूँ कि आप जब तक पाकिस्तान के हिस्से में हैं और पाकिस्तान में जुड़े हुए हैं, आप अपनी ज़ॉम्बी हरकतें कंटिन्यू रख सकते हैं, लेकिन अगर आपके मन में ये चल रहा है कि आपको भारत का हिस्सा बनना है, सिंध प्रोविंस को
<laughs> <laughs> नहीं नहीं, हाँ, हमारे पास बहुत ज्यादा जज्बा है, वो जज्बा भारत में नहीं समा सकता, आप समझा करें। इतना जज्बा एक न्यूक्लियर एटमी हथियार में भी नहीं है जितना जज्बा इमोशनली हमारे अंदर है, क्योंकि <laughs>
नहीं, हमारे यहाँ हमारे मैं आपको एक इंसिडेंट अभी बता देती हूँ। अभी I think वो पूरी दुनिया में सोशल मीडिया पे बहुत फ्लोट कर रहा है। एक रेप, एक मैं रिलीजन नहीं बताऊंगी, नहीं तो फिर बोला जाएगा कि, क्योंकि मैं नाम बताऊंगी तो फिर बोला जाएगा कि नाजिया ने ब्लास्फेमी कर दी। <laughs> ठीक है, तो नाम नहीं बताऊंगी, अब जिसको जिसको समझना है वो समझ लो भाई कि उसका नाम क्या था।
हाँ ठीक है, हाँ
तो वो बंदा एक बच्ची का रेप कर रहा था एक जंगल में, एक गार्डन साइड में शाम के वक्त छुप करके।
ठीक है।
आपको पता है उस उस बलात्कारी के ऊपर झपट्टा किसने मारा है और वो उस उस बच्ची को रेप से किसने बचाया है? उस गार्डन में बंदरों ने।
कितने कुदरत,
कुदरत
तो फिर ऐसे दरिंदों से तो वो जानवर अच्छे हैं।
नाम, मैं बहुत अफसोस के साथ बोल रही हूँ, हालांकि मैं हमेशा बहुत ब्लंट बात करती हूँ, लेकिन अभी मैं फिर नाम लूंगी, फिर साला मेरे ऊपर बोला जाएगा कि तुमने क्यों बलात्कारी का नाम, तुमने अगर वो शांति प्रिय कौम से आता है तो तुम बलात्कारी का नाम मत लो।
हम्म।
हालांकि देखो, हमारी नजर में बलात्कारी बलात्कारी है, whoever he is, वो किसी भी रिलीजन से आ रहा हो, लेकिन एक खास समुदाय वाले बलात्कार ज्यादा करते हैं, टू बी वेरी फ्रैंक।
हम्म।
मदरसे में भी कर लेते हैं, मस्जिद में भी कर लेते हैं, इमामबाड़े में भी कर लेते हैं, कहीं भी कर लेते हैं।
हम्म हम्म।
तो वैसे ही उनको तो चस्का लगा हुआ है, तो वैसे ही एक छोटी सी बच्ची को वो गार्डन लेकर के गए, वहां पे बलात्कार करने लगे। तो बच्ची जब चीखने लगी तो बंदरों ने आकर के उस बच्ची को बचाया।
तो उस इंसान को शर्म आनी चाहिए कि बंदर भी दिल रखते हैं, लेकिन कहते हैं ना कि हाँ, दो आंख दो कान और एक नाक रखने वाला जरूरी नहीं कि इंसान भी हो, इंसान अंदर से होना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपके अंदर फीलिंग एंड ह्यूमैनिटी कितनी।
इसलिए मैंने कहा कि आपके चैनल के माध्यम से मैं बलोच और पी ओ के और सिंध प्रोविंस के सभी जज्बे वाले लोगों को बता देना चाहती हूँ कि आ, हमारे यहाँ बंदर भी इतने संस्कारी हैं और उनको भी बेटियों की इज्जत की परवाह इतनी ज्यादा है।
हाँ।
तो आप जो आपको जितना ज़ॉम्बी पना करना है आप कर, कर लीजिए, पूरा भड़ास निकाल लीजिए, पर जैसे ही भारत में अटैच होइएगा ये ज़ॉम्बी वाली हरकत और ये जज्बा वहीं छोड़ करके तलाक दे करके आना पड़ेगा।
<laughs> चले, हाँ, ये तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच के जो कंफ्लिक्ट है ये तो अठहत्तर सालों से ही है। कभी इंडिया पाकिस्तान को लेने की बात करता है और कभी पाकिस्तान कश्मीर लेने की बात करता है, तो ये चीजें।
औकात है।
हाँ
चलो टू बी वेरी फ्रैंक, एकदम क्रिस्टल क्लियर बताना, हमने अठहत्तर साल अठहत्तरवें साल में हम एंटर किए हैं और आपका जन्मदिन है अठहत्तरवां साल का, ठीक है?
हाँ, क्या? ठीक है, हाँ
हम कहाँ हैं, आप कहाँ हैं?
हाँ।
हम आसमान है, आप किसी जूते के नोक पर पड़े हुए हैं। हम हम डेवलप, इंप्रूवमेंट, शिक्षा, हर किसी में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। आप किस में आगे बढ़ रहे हैं? आपके यहाँ रोज ब्लास्फेमी के नाम पर किसी डॉक्टर को, मुसलमान डॉक्टर का ही अब अब बलि चढ़ाया जा रहा है। मुसलमान मुसलमान को जला दे रहा है पर्सनल ग्रजेस निकालने के लिए।
हम्म, हाँ, हालात तो
और जो जो जन्नत की बहत्तर वर्जिन हूर का चूरन बेचता था, जो ये कहता था कि जन्नत क्या है, अय्याशी की जगह है, मुफ्ती तारिक मसूद, अब बेचारा खुद के आग लगाए हुए में खुद जल रहा है। मुझे तो हंसी आ रही है मुफ्ती तारिक मसूद को देख करके, मैं तो हंस हंस करके परेशान हो रही हूँ कि अब अब जब इसके गले पर तलवार लटकी है तो ये कह रहा है मुझे बचा लो, मुझे माफ कर दो। क्यों भैया, तुम्हें बहत्तर वर्जिन हूर के पास नहीं जाना?
हाँ,
अब जाओ, जन्नत क्या है, अय्याशी की तो जगह है, जाके अय्याशी करो।
सही बात। हाँ, सही बात है। वो बात ठीक है कि बड़ा लैंग्वेज को कंट्रोल करके बोलना चाहिए क्योंकि आपकी कोई भी बात पकड़ी जा सकती है। Thank you so much Nazia ji हमें ज्वाइन करने के लिए। दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो और उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारा जो शो है बहुत ज्यादा पसंद आया होगा।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट था, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम आपके लिए चैनल पर डाल चुके हैं जिसे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था। तो आशा करता हूँ ये वीडियो भी आपको काफी पसंद आएगी। इस वीडियो के बारे में जो भी आपके विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त, मजेदार और नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।